आपका स्वागत करता है 17 जन्वरी आज आपके साथ मैं चर्चा करूंगा बिटेन के प्रख्यात मानो सास्ट्री अल्प्रेट रेजिन अल्ड ब्राउन के बारे में जिने हम सभी ए आर रेड क्लिफ ब्राउन के नाम से जानते हैं इनका पूरा नाम है अल्पेट रेजिन अल्ड रेड क्लिफ ब्राउन ये इनका जन 17 जन्वरी 1881 में बर्मिंगम उनाइटिट किंग्डम में हुआ था इनके पिताजी साधरन क्लरक से इनका नाम था अल्पेट रेजिन अल्ड ब्राउन इनकी इमां जो थी उनका नाम था अलफेट रेजिनॉल्ड की जो वाइफ थी ब्राउन की उनका नाम था रेट क्लिफ और 1926 में रेट क्लिफ ब्राउन ने अपने नाम के साथ अपनी मा का नाम जोड़ लिया और तब से इनका नाम हो गया अलफेट रेजिनॉल्ड रेट क्लिफ ब्राउन जिसमें अलफेट रेजिनॉल्ड पिताजी का नाम है रेट क्लिफ मा का नाम है और प्राउन तरनेम है अलफेट इनका भी नाम था पिताजी नहीं रखा था यह ए आर रेट क्लिफ ब्राउन के नाम से सरभादिक चर्चा में ह जाते हैं इनका सिध्धान खाफी महत्मूर है उनाइटेट किंग्डम के बर्गेंगम स्टेट में आपका जो पढ़ाई हुई पैरंबिक सिक्षा हुई किंग एडवर्ड्स स्कूल में पैरंबिक सिक्षा हुई के पास ट्रीनिटी कॉलेज में आपने ग्रेजुएशन के बर्मेंगम लाइब्रेडी में कुछ समय तक आपने काम भी किया इसके बाद बर्मेंगम उनिवस्टी में आपने पैरे मेरिकल स्टडीज का देन प्यारम किया जिससे इनके भाई जो थे बड़े भाई बहुत नाराज हुए बोले स्टेबिटी नहीं है तुम में यह प्रा महां पर प्रख्यास मनुवग्यानिक थे डबलू एचार रिवर्स उनके संपर्क में आए और उनके उपर बहुत कुछ डबलू एचार रिवर्स का प्रभाव पड़ा है मॉरल साइन्स के छाथ थे केम्परिज में डबलू एचार रिवर्स के 1906-1908 में ब्राउन ने इंडियन ओशियन के जो अनमान दीप शमू है इसमें अपना पहला छेती अधिन किया था 1906-1908 में रैट्पिल ब्राउन ने भारती हिंद महाशागर का जो अनमान दीप शमू हैं जहां पे जनजातियां काफी प्रिमिटिर ट्राइब्स हैं बहुत सीमिस संक्या में हैं उनका इनोंने पहला छेती अधिन किया था और 1922 में उनके इसी अधिन को पहला क्लासिकल मोन अनमान आइसलेंडर प्रकासित हुआ 1910-1912 में आपने असीले के जनजाती समू में नाथिदारी ववस्ता का सर्वेक्षण किया और इनका बहुत ही प्राइब फीचर था 1916 में आप टोंगा में देचन अफ्रीका टोंगा में डारेक्टर आफ एजुकेशन बने 1921 से 1925 में आप कैप्टाउन इन्वस्टी में मानविग्यान के प्रोफेसर थे फिर 1925 से 1931 से 1937 तक शिकागो विस्विद्याले में भी आप प्रोफेसर से थे आपके सिड्मी में प्रमुख चाते थे जो इनके बहुत ही प्री चाते सोल्टेक्स और फ्रेट इगन आपके प्रमुख चाते थे 1937 में ए आर ब्राउन बापेस इंग्लेंड आए और अकफोर्ड इंवस्टी में आपने 1937 से लेके 1946 में रिटार्मेंट तक आप यहीं रहे और यहां पर आपने ब्रिटिस सामाज विज्ञान की स्थापना की इसलिए इनको ब्रिटिस सामाजिक महानो विज्ञान के पितामय की रूप से भी जाना जाता है इनका इनकी किताब भूत प्यमेस है जो जेंडर जीम साऊथ असी सूब्रिका जो निचसों चयोबिस्ट में प्रवान प्रकासी थी जिसमें अफ्रीका की जन्जातियों में मदर अघ्र को ब्रुष्ण में सामाजिक संबंदों का अध्यन एक इकरत सामाजिक बेवस्ता के इंतगर्ण सामाजिक संबंदों के अध्यन के रूप में प्रस्तुत किया है मेलनौस्की के संपर्ख में आए और बहीं से आप मानोसास्तों नातिदारी संबंदों के आपके फिल्ड स्टडीज पर काफी काम होने लगे केंब्रीज में जब आप थे तब आपकी मैरीज होई बिनी फ्रेट मैरी ल्याउन से और आपके पुत्री थी और इनके संबंदों में पारिवाया इनके वैभाहिक संबंदों में तनाओ की स्थिति उत्पन होने लगी सामाजिक मानो विज्ञान के पिता मैं के रूप में जाने जाने बाद अलफेट रेटकिल ब्राउन जो हैं काफी इनके पेपर्स बहुत हैं बुक्स इनकी ज्यादा नहीं है लेकिन इनके लिखा बहुत कुछ है और 24 अक्टूबर 1955 को युके बर्मेंगम लंदन में ही आप पा निधन हो गया तो रेटकिल ब्राउन का जो में काम है संचनात्मक प्रकारवाद की इन्होंने चर्चा की है यह परसा मानो शास्त्री थे जिनको की 1937 में चेर दी गई थी आक्सवोड में और वो चेर इन्होंने रिटायर्मेंट सा किनी के पास रहे इन्होंने बिटिस शन्पने इन्थ्य प्रकारवाद की जानते हैं मлов victory न है कि नाते दारी संबंदों की बात की दी आज जम देनेorthete रेजिन और रेटकिल ब्राउन का जो कि ए आर्फे प्रकार्वाथ से जाने जाते हैं आज उनके जनम दिन पे उनके सनचनात्मक प्रकारवाद को हम हमिसा पढ़ते हैं फिल्ड स्टडी में दो नाम बहुत चर्चित हैं प्रटेन के दोनों मानों सास्री हैं एक एर रेडिकल ब्राउन दूते मेलनौस्की मिलनौसकी और रेटकल ब्राउन के सनचनात्मक प्रकारवाद की चर्चा किये बिना हम समासास का अध्यन नहीं कर सकते ये दुर्खीम से बहुत प्रभावित थे इवान्स प्रचाड से बहुत प्रभावित थे के सनल्रखीम के प्रकारवाद की प्रस्तुत किया है ? इसे काफी कमान था us प्रकारवाद था ? इन्हे इन्हें सोझल अन्थॉपलोजी को कुछ कई विक्सित किया ? लो